नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Saarthi में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित कुमार और जैसा कि आप जानते हैं PCS Sarathi StudyIQ का एक initiative है जिस पर हम यहां पर पीसीएस से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम हैं, जो स्टेट्स की सिविल सर्विसेज होती हैं उनसे रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम हैं उसकी यहाँ पर हम तैयारी के लिए मिलते हैं। और history सब्जेक्ट आप मेरे साथ पढ़ते हैं और शाम को छः बजे हम पढ़ते हैं art and culture. तो दो बजे हमारा एक खास सेशन रहता है। दो बजे का जो हमारा सेशन होता है उसमें हम पढ़ते हैं history. ठीक है दोस्तों, दो बजे हम अपने सेशन में history पढ़ते हैं और उसके बाद छः बजे हम पढ़ते हैं art and culture. ठीक है, तो टाइम ना भूलें, छः बजे रोज़ मिलिए art and culture के लिए, दो बजे दिन में रोज़ मिलिए। ठीक है दोस्तों, किसके लिए? history के लिए। सभी लोग जुड़िए, सबको बहुत बहुत स्वागत है सबका। Good evening Rashmita ji, Lucky Anurag ji, good evening, बहुत बहुत गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग, बताइए कमेंट बॉक्स में मुझे, अपने भी हालचाल आप मुझे बताइए, आप मेरे पूछते हैं। और गुड इवनिंग सबको, बहुत बहुत गुड इवनिंग। अपने दोस्तों को सेशन शेयर करिए, बताइए कि क्लास शुरू हो चुकी है और सबको यहाँ पर सब लोग आकर यहाँ पर जुड़िए। गौसिया फारूक जी, बहुत बहुत गुड इवनिंग सबको, सब यहाँ पर जुड़िए। ताहिरा बानो जी, गुड इवनिंग सबको। आइए जल्दी से सेशन शुरू करते हैं। art and culture की एक क्लास है और harappa, हम जो art and culture है harappa सभ्यता का, वो यहाँ पर पढ़ रहे हैं। harappa सभ्यता में हम architecture पढ़ चुके हैं। आज जो क्लास होने वाली है वो होने वाली है किसकी? वो होने वाली है Harappan Sculpture की। ठीक है दोस्तों, तो बहुत डिटेल में ये क्लास नहीं होने वाली है इतनी ज़्यादा, ये हमने ऑलरेडी काफ़ी चीज़ें इसमें सीख ली है। अब थोड़ा सा स्कल्पचर के बारे में जानते हैं। आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं पिछले दो तीन दिन से और हम काफ़ी चीज़ें history की ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बातों बातों में harappa सभ्यता के बारे में मैंने आपको बहुत कुछ समझा दिया है, तो इसीलिए आपको अब यहाँ पर मुश्किल इतनी आने वाली नहीं है। ठीक है दोस्तों, good evening Anjali Chaurasia ji, Pajwan Devnath ji, Hema Pandey ji, बहुत बहुत गुड इवनिंग सबको, जुड़िए। और त्रिपुरा से लोग हैं हमारे साथ, त्रिपुरा से जुड़ गए हैं। सभी स्टेट से अपनी अपनी अटेंडेंस लगाइए, सभी अपने अपने स्टेट का नाम लीजिए और अटेंडेंस लगाइए। बताइए कौन कौन से स्टेट से आप हैं और किस किस एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं। बहुत बहुत गुड इवनिंग सबको, जय हिंद, जय हिंद फ्रॉम बिहार, जय हिंद सर, जय हिंद सर। चलिए जुड़िए, सब सेशन को शुरू करना है बिना किसी डिले के, बिना किसी विलंब के सेशन को शुरू करते हैं और पढ़ते हैं art and culture Harappa sculpture. ठीक है दोस्तों, चलिए तो harappa सभ्यता की हम शुरुआत करते हैं। मैंने आपको कई बार बताया है, अगर आप मेरे साथ सेशंस में जुड़े हैं तो harappa सभ्यता का जो समय है, जो उसका काल है, कितना कितना समय, मुझे टाइमलाइन बताइए, टाइम बताइए, डेट बताइए, कब से कब तक harappa सभ्यता रही है। ठीक है दोस्तों, कब से कब तक harappa सभ्यता रही है, क्या उसका समय काल रहा है, क्या उसका टाइम पीरियड रहा है, किस एज में harappa सभ्यता थी, कमेंट बॉक्स में बताइए कब तक थी। तेलंगाना से आज पहला कमेंट आया है, पहली बार कोई तेलंगाना से जुड़ा है। नेहा सिंह जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Sarathi में मेरे साथ history और art and culture के सेशन में। ठीक है दोस्तों, चलिए ओडिशा से जुड़ गए हैं लोग, तेलंगाना से आज कोई नया एक पहले बार मैंने किसी स्टूडेंट का आज कमेंट देखा है। उसके अलावा यूपी, बिहार, पंजाब, हिमाचल प्रदेश सब जगह से लोग जुड़ रहे हैं और इस सेशन को हम और बहुत अच्छे से चलाएंगे, सारी चीज़ें art and culture की कवर करेंगे। जुड़िए, अपने सारे दोस्तों को शेयर करिए इस सेशन को। जी बिल्कुल, कमेंट्स आने लगे हैं। 3500 से 1500 बीसी, 2600 से 1900, जो 2600 से 1900 का जो समय है, 2600 से 1900 का जो समय है, ये दरअसल मैच्योर harappa फेज का समय है। ठीक है दोस्तों, ये है मैच्योर harappa फेज, यानी कि इस समय में harappa सभ्यता जो थी वो अपनी पीक पर थी, उसके अंदर अर्बनाइजेशन काफ़ी भारी मात्रा में हो चुका था। इसलिए जितने भी लोग 3500 बीसी से 1500 बीसी बता रहे हैं वो भी एकदम सही है, उनका जवाब भी एकदम सही है। जो भी 2600 से 1900 बीसी की बात कर रहे हैं वो भी सही है, लेकिन आपको ये बात ध्यान रखनी होगी, ये मैच्योर harappa फेज है, यहाँ पर अर्बनाइजेशन सबसे ज़्यादा हो चुका था, सिटी डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हो चुका था। तो आप दोनों के जवाब बिल्कुल सही हैं, जिन भी बच्चों ने ये जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब है इन सब लोगों का। चलिए, तो harappa architecture हम पढ़ चुके हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ harappa architecture में, जब आप harappa architecture का नाम सुनते हैं तो सबसे पहले दिमाग में क्या आता है? हमने कल क्लास में डिस्कस किया था, मेरे हिसाब से आप उस एग्जाम्पल को कभी नहीं भूल सकते हैं जिसको कल हमने डिस्कस किया था बहुत ही आसान भाषा में। गुड इवनिंग रमनदीप कौर जी, बहुत ज़्यादा गुड इवनिंग पंजाब से सुनील शर्मा जी, बिल्कुल सर पीडीएफ प्रोवाइड आपको बिल्कुल कराएंगे, थोड़ा सा वेट कीजिए। टेलीग्राम ग्रुप यहाँ पर बन चुका है और काफ़ी लोग कनेक्ट हो चुके हैं। मैं पीडीएफ आपको कल से या आज रात से ही इस चैनल से प्रोवाइड कराने लग जाऊंगा। अपने लेक्चर्स की प्रीवियस जितने लेक्चर हुए हैं उन सब की पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। बिल्कुल, प्रज्वल देवनाथ जी का कमेंट आया है, सीटाडेल हमने पढ़ा है, सीटाडेल बहुत अच्छी बात है, सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है सीटाडेल का। उस जी बिल्कुल, मर्डर मदर गॉडेस स्कल्पचर में काउंट होगा बिल्कुल। उसके अलावा डांसिंग गर्ल भी स्कल्पचर है, अभी उसको पढ़ेंगे हम यहाँ पर। उसके अलावा और भी एक इंपॉर्टेंट था ग्रेट बाथ, बिल्कुल ग्रेट बाथ जो था यहाँ पर हम उसको भी डिस्कस करेंगे। चलिए बिल्कुल, यहाँ पर टाउन प्लानिंग बहुत अच्छा रश्मिता प्रधान जी ने बताया। टाउन प्लानिंग उसके अंदर क्या खास कीवर्ड था वो मुझे बताइए। टाउन प्लानिंग जब भी सुनते हैं, जब भी टाउन प्लानिंग सुनते हैं harappa सभ्यता की, तब बताइए दिमाग में क्या आता है, कौन से भारत के कौन से उस शहर का नाम आता है जिससे मिलती जुलती टाउन प्लानिंग harappa सभ्यता में harappa समय के काल में होती थी।
बिल्कुल बताइए। बहुत अच्छा। वाटर मैनेजमेंट, वाटर मैनेजमेंट के साथ ड्रेनेज सिस्टम भी हमने पढ़ा था, बहुत ही शानदार ड्रेनेज सिस्टम था वहाँ का, ठीक है। और हमें बताइए कि किस सिटी से मिलता जुलता है और नाम दिमाग में क्या आता है। बिल्कुल कमेंट आने लगे हैं। जब भी टाउन प्लानिंग की बात होती है, ग्रिड सिस्टम की बात होती है, ग्रिड सिस्टम कमेंट आने लगे हैं। अंजलि चौरसिया जी ने काफ़ी फुर्ती से जवाब दे रहे हैं। और उसके बाद श्री जो है उन्होंने बताया है कि चंडीगढ़, बिल्कुल सही आप कह रहे हैं। इसका मतलब आप लेक्चर्स को ध्यान से फॉलो कर रहे हैं और मेरे साथ बने हुए हैं। पूजा त्यागी जी का चंडीगढ़ आया है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ग्रिड प्लान, ग्रिड प्लान, बिल्कुल ग्रिड टाउन प्लानिंग, जिसके अंदर सभी सड़कें इस तरह से एक दूसरे को 90 डिग्री पे क्रॉस करती हैं। जो भी डेवलप्ड शहर होते हैं उनमें ऐसा ग्रिड सिस्टम फॉलो होता है। तो बहुत अच्छी बात है, आप सब लोग इस चीज़ को पढ़ रहे हैं और समझ रहे हैं और याद भी रख रहे हैं। दोस्तों मेरे साथ साथ आप भी एफर्ट कर रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है जान के जब आप लोग मेरे साथ एफर्ट करते हैं और जुड़ते हैं। तो इसी तरह से हम साथ साथ तैयारी करते रहेंगे और आपके एग्जाम में जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, फैक्ट्स हैं, सबको रिवाइज करते रहेंगे टाइम टाइम पर। बिल्कुल चलिए तो अब शुरू करते हैं। यहाँ पर architecture हमने समझ लिया, harappa सभ्यता कब से कब तक थी ये समझ लिया, इंपॉर्टेंट सिस्टम समझ लिए। अब बात करेंगे स्कल्पचर की। Harappan Sculpture की एक और बहुत खास और शानदार बात थी दोस्तों कि वो लोग ट्रेड करते थे, यानी कि व्यापार करते थे। जब harappa सभ्यता के लोग व्यापार करते थे तो आपने देखा होगा जब भी व्यापार होता है तो सामान के ऊपर कुछ ना कुछ निशानी लगाई जाती है। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड जब होता है, जैसे अगर आज इकोनॉमी का आप देखेंगे, जब भी इकोनॉमी में अगर इंडियन इकोनॉमी की बात करें, वर्ल्ड इकोनॉमी की बात करें, तो जो कस्टम आप देखेंगे, कस्टम ड्यूटी देनी होती है, कस्टम टैक्स देना होता है। कस्टम टैक्स और कस्टम ड्यूटी कैसे देनी होती है? जो भी माल एक देश से दूसरे देश में जाता है तो आपने इकोनॉमी में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा H S N, harmonic system of numbers, ठीक है। ये एक खास तरह की डिजिट होती है। ये H S N harmonic system number एक खास तरह का डिजिट होता है जो किसी भी सामान को पहचानता है। मान लीजिए ये कोई एक बॉक्स है, इसका एक पर्टिकुलर कोई 16 डिजिट का या 8 डिजिट का कोई नंबर है, ठीक है। उसके बाद जब ये माल एक देश से दूसरे देश में जाएगा, जब दूसरे देश में जाएगा तो इसको किस नंबर से पहचाना जाएगा? इस नंबर से। तो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड में सामान को आइडेंटिफाई करना, उनको पहचानना, उनकी सही जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हड़प्पन सील्स का। यहाँ पर जो सील होती है, सील का मतलब हो गया मुहर, ठीक है दोस्तों, हिंदी में अगर कहें तो मुहर। चलिए यहाँ पर हम पढ़ेंगे सील्स, उसके बाद पढ़ेंगे ब्रोंज फिगर, ठीक है, क्योंकि ये भी स्कल्पचर का पार्ट है। उसके बाद पढ़ेंगे पॉटरी, उसके बाद पढ़ेंगे ऑर्नामेंट्स और टेराकोटा स्कल्पचर्स, ठीक है दोस्तों। तो एक बार जो लोग नए जुड़े हैं मैं उनको बता देता हूं, जो भी लोग नए जुड़े हैं उनको मैं बता देता हूं कि स्कल्पचर का मतलब क्या होता है। ठीक है दोस्तों, तो स्कल्पचर का मतलब होता है थ्री डायमेंशनल ऐसी आकृति, ठीक है, ऐसी आकृति जिसको हाथों से या किसी औजार के रूप में बनाया गया हो और वो छोटा हो। कैसे हो? छोटा हो साइज में, एक बड़ी बिल्डिंग की तरह ना हो। ठीक है, architecture अगर की बात करें, architecture की बात करें तो एक बड़ी बिल्डिंग, बड़ी बिल्डिंग architecture की जब भी बात होगी तो वहां पर नाम आएगा कि एक बड़ी बिल्डिंग, किसी बड़ी संरचना की बात हो रही है। लेकिन जब भी स्कल्पचर की बात होगी तो यानी कि वो एक छोटी आकृति होगी, ठीक है, 5 7 10 फुट की भी हो सकती है और 1 से 2 इंच तक की भी हो सकती है। वो हो गया स्कल्पचर। यानी कि कोई मूर्ति है तो उसको हम किस में काउंट करेंगे? स्कल्पचर में। ठीक है दोस्तों, पॉटरी जो हो गया वो भी एक तरह की आकृति है, थ्री डायमेंशनल आकृति आकृति है, उसको भी किस में काउंट करेंगे? स्कल्पचर में। तो स्कल्पचर्स जो होते हैं वो थ्री डायमेंशनल छोटी आकृति होते हैं, उनको बोलते हैं हम स्कल्पचर्स। तो उसमें सबसे पहले पढ़ेंगे हम सील्स। चलिए, तो अब ये फोटो आप देखिए दो, आपको कैसा लगता है? ये किसी आइडेंटिटी कार्ड जैसा लग रहा है, ठीक है, बिल्कुल। मैं आपको खास तौर पे बता दूंगा, आप इस बात की चिंता मत कर दिए करिए श्रद्धा गुप्ता जी। नोट्स आपको कैसे बनाने हैं इस बात की भी डिस्कशन किया जाएगा, एक सेशन इस पे खास ले लेंगे कि कैसे नोट्स हमें प्रिपेयर करने हैं। या फिर आप अभी फ़िलहाल के लिए पीडीएफ को फॉलो कीजिए और जो मैं बता रहा हूं मेरे साथ क्लास में चलते रहिए, आपके नोट्स अपने आप तैयार होते चले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए, बिल्कुल बिल्कुल सही, आप बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं कुछ लोग। जैसे सूरज सिल जी ने कहा कि एक ही तरह की मटेरियल से बनता है स्कल्पचर जो है वो एक ही तरह के मटेरियल से बनता है। बिल्डिंग जो होती है, architecture जो होता है, उसमें कई तरह का मटेरियल, लकड़ी, लोहा, उसके अलावा उसके अलावा कंक्रीट, ये सारी चीज़ें यूज़ होती है। लेकिन स्कल्पचर की बात होती है तो स्कल्पचर छोटी आकृति होती है, एक ही तरह के मटेरियल से बनी होती है और उसका एक खास यूज़ होता है। चलिए, तो हड़प्पन सभ्यता में सबसे इंपॉर्टेंट जो होती है वो है, हम सबसे पहला स्कल्पचर है सील्स। ये फोटो आप देख लीजिए, इसके बाद इनको डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो जो सील्स होती हैं इनका क्या इस्तेमाल होता है, आइए देखते हैं। ये है सील्स, ठीक है दोस्तों। चलिए, मोहर यानी कि मोहर। अब ये जो है अलग अलग तरह की शेप में होती हैं। कैसी होती हैं? स्क्वायर हो सकती हैं, उसके अलावा कैसी हो सकती हैं, ट्रायंगुलर हो सकती है, उसके अलावा सर्कुलर या सेमी सर्कुलर भी हो सकती हैं। ये इतने तरह की सील्स आप यहाँ देख रहे हैं, रेक्टेंगुलर टाइप में भी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कई तरह की सील्स हैं जो कि harappa सभ्यता के लोग इस्तेमाल करते थे। बिल्कुल तो बिल्कुल हम यहाँ पर सारे स्कल्पचर डिस्कस करेंगे, आप इस बात की कोई चिंता मत करिए सूरज सिल जी। बिल्कुल, तो मटेरियल क्या यूज होता था? एक ही तरह का मटेरियल यूज होगा क्योंकि स्कल्पचर है, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो मटेरियल स्टेटाइट होता था, स्टेटाइट मुख्य तौर पर यूज होता था। ये मटेरियल सबसे ज़्यादा यूज होता था सील्स बनाने में। और ये मटेरियल कहाँ पाया जाता है? ये पाया जाता है जो रिवर बेड्स होता है, रिवर बेड यानी कि किसी नदी की तलहटी जो होती है वहां पर ये वाला मटेरियल पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, ये वाला मटेरियल पाया जाता है और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है ये harappa सभ्यता की सील्स बनाने में। ठीक है दोस्तों, चलिए उसके बाद उसके बाद जो अलग तरह के मटेरियल्स और कौन कौन से यूज होते हैं, बिल्कुल अगाते, चर्ट, कॉपर और गोल्ड और आइवरी भी यूज होता है। आइवरी क्या होता है कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए, क्या होता है आइवरी, कमेंट बॉक्स में बताइए आइवरी का मतलब क्या होता है, किस मटेरियल को कहते हैं आइवरी और ये कहाँ से मिलता है। ठीक है दोस्तों जी, रिवर बेड से मिलता है हमें स्टेटाइट, क्योंकि रिवर बेड में वहां पर इसको रिवर बेड में यानी कि इसको बोलते हैं नदी की तलहटी। चलिए अब बताइए आइवरी जो होती है, आइवरी का मतलब क्या होता है, क्या समझते हैं आप आइवरी से? बहुत ही कॉमन मटेरियल है, आप बताइए। बिल्कुल बिल्कुल कमेंट आने लगे हैं, सही जवाब मिलना शुरू हो गया है। बिल्कुल जी नहीं, आइवरी का मतलब कान से नहीं होता है, आइवरी का मतलब होता है जो हाथी के दांत होते हैं उनमें से निकलता था आइवरी। ठीक है दोस्तों जी बिल्कुल, पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराएंगे, आप ग्रुप में जुड़िए, PCS Saarthi का ग्रुप बने बना है उसके अंदर आप जुड़िएगा, उसमें आपको पीडीएफ ज़रूर मिलेगी, मैं आपको पीडीएफ ज़रूर दूंगा, एक दिन नहीं, आज की नहीं, कल की और परसों की दोनों दिन की पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। चलिए जी, चलिए हाथी के दांत से जो मटेरियल मिलता है उसको बोलते हैं आइवरी, और इसके वजह से हाथियों को काफ़ी नुकसान होता है, इलीगल ट्रेड माना जाता है आइवरी का, क्योंकि हाथियों का इसलिए शिकार किया जाता है। चलिए, तो आपने देखा कई तरह की यहाँ पर शेप देखी, सील्स कई तरह की शेप में होती हैं। उसके बाद अगर आप, ठीक है, अगर आप सील्स को ध्यान से देखेंगे तो इन पर कुछ कुछ लिखा है। अगर आप देखेंगे ये यहाँ पर कुछ लिखा है सील्स के ऊपर, यहाँ पर भी कुछ कुछ लिखा है। और अगर आप पुरानी सील देख, अगर आप पिछली सील देखेंगे पिछली स्लाइड में, तो ये देखिए ये जो लिखा है यहाँ पर, ये कुछ ऐसी लैंग्वेज है जो हड़प्पन सभ्यता की लैंग्वेज है। इस लैंग्वेज को हम क्या कहते हैं? इस लैंग्वेज को हम कहते हैं पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज। कौन सी लैंग्वेज? पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज। देखिए आकृतियों के माध्यम से यहाँ पर कुछ लिखने की कोशिश की गई है, यहाँ पर भी आकृतियों के माध्यम से कुछ लिखने की कोशिश की गई है। तो यानी कि हर एक आकृति का, हर एक शेप का, हर एक फोटो का कुछ ना कुछ मतलब होता है, वो किसी लेटर के रूप में इस्तेमाल की जाती है। तो इसीलिए पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट यानी पिक्टोग्राफिक लिपि इसको हम कहते हैं। चलिए, तो पिक्टोग्राफिक लिपि इसको बोलते हैं, जो कि harappa सभ्यता के लोग इस्तेमाल करते थे।
और इसकी वजह से क्या हुआ, अभी तक इसको डिकोड नहीं किया जा गया है। जिस दिन ये वाली स्क्रिप्ट डिकोड हो जाएगी तो दोस्तों मान ली समझ लीजिए उस दिन बहुत बड़ी घटना होगी, बहुत बड़ी क्रांति होगी, क्योंकि जैसे जेम्स प्रिंसेप जी ने हमें ब्राह्मी स्क्रिप्ट डिकोड करके बताया कि कितना बड़ा इतिहास है भारत का और कितने महान शासक और राजा हुए थे, उसी तरह से अगर harappa सभ्यता की स्क्रिप्ट अगर डिकोड हो गई तो वो भी एक किसी क्रांति से कम नहीं होगा और इतिहास और भी ज़्यादा वास्ट और वाइड तरीके से पढ़ा जाने लगेगा। बिल्कुल बिल्कुल पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट होती है राइट टू लेफ्ट और लेफ्ट टू राइट। अभी आपको मैं समझाऊंगा कि ये जो शब्द है एक आ, बिल्कुल आपको मैं बताता हूं कि ये लैंग्वेज कैसे लिखी जाती थी। harappa सभ्यता की जो लैंग्वेज होती थी उसको बाई डायरेक्शनल तरीके से लिखते थे। बाई डायरेक्शनल का मतलब क्या हो गया, जैसे अगर अभी हम बात करें, अगर हम देवनागरी स्क्रिप्ट, देवनागरी लिपि लिखते हैं तो देवनागरी हम कैसे लिखते हैं, देवनागरी लिखी जाती है लेफ्ट टू राइट। ठीक है दोस्तों, देवनागरी कैसे लिखी जाती है, लेफ्ट टू राइट। लेकिन अगर बात की जाए जो आ, जो harappa सभ्यता की स्क्रिप्ट थी ये थी बाई डायरेक्शनल। बाई डायरेक्शनल मतलब दोनों दिशाओं से लिखे जाने वाली। तो इसको ऐसे लिखते थे, यहां से शुरू करते थे, फिर यहां से यूं चलती थी, फिर यहां से, फिर यहां, जहां से खत्म होती थी वहीं से शुरू होके वापस घूम के आ जाती थी। जैसे हम जैसे हम देवनागरी को लिखते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, लेफ्ट टू राइट हम देवनागरी को लिखते हैं। लेकिन जो harappa सभ्यता की स्क्रिप्ट होती थी वो बाई डायरेक्शनल ऐसे चलती थी। इसको एक खास तरह के नाम से भी जाना जाता है। देखिए इसको खास तरह के नाम से जाना जाता है बॉस्ट्रेफिडॉन। क्या, किस नाम से? बॉस्ट्रेफिडॉन नाम से इसको जाना जाता है। बिल्कुल बाई डायरेक्शनल राइटिंग स्टाइल होता था। बिल्कुल, चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर आप देखिए कि शेप की हमने डिस्कस कर लिया, स्क्रिप्ट हमने डिस्कस कर लिया, कैसी स्क्रिप्ट होती थी, बाई डायरेक्शनल पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट। हमेशा याद रखिएगा harappa सभ्यता की स्क्रिप्ट कैसी होती थी, बाई डायरेक्शनल पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट। और उस पर खास तरह के एनिमल्स बने होते थे। जैसे मैंने आपको बताया हर एनिमल का कुछ ना कुछ मतलब होता है, तो अभी हमें समझ नहीं आया, लेकिन हर एनिमल का कुछ ना कुछ मीनिंग रहा होगा। कौन कौन से कॉमन एनिमल हमें मिलते थे जानवर? यूनिकॉर्न मिलता था, हम्प्ड बुल यानी कि हमें बुल मिलता था, राइनोसेरोस मिलता था, उसके अलावा भैंस, बफेलो, बाइसन, गोट, क्रोकोडाइल और एलिफेंट और टाइगर। ये सारे तरह के जानवर हमें देखने को मिलते थे जो सील्स यानी मुहर होती थी उसके ऊपर देखने को मिलते थे।
आप इस देख सकते हैं ये एक यूनिकॉर्न सील है। यूनिकॉर्न सील का मतलब हो गया कि एक सींग जिसका हो ऐसा जानवर। अब ऐसा जानवर शायद कल्पना में एग्जिस्ट कर सकता है, अभी फिलहाल तो एग्जिस्ट हम नहीं देखते कि यूनिकॉर्न रियल लाइफ में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो हो सकता है उस समय करता हो, लेकिन हो सकता है ये उनकी कल्पना भी हो जिसको वो पूजते हो, पूजा करते हो, ठीक है दोस्तों। तो यूनिकॉर्न एक सील जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और फेमस सील है। उसके अलावा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सील है पशुपति सील। पशुपति सील के बारे में कौन कौन जानता है और मुझे बताइए कौन सा ऐसा एनिमल है, कौन सा ऐसा पशु है जो पशुपति सील में नहीं है। एक का नाम बताइए जो भी आप जानते हैं, जो नहीं है उसका नाम बताना है, मैं वेट कर रहा हूं। बिल्कुल आप मुझे बताइए ऐसा जानवर, ऐसा एनिमल जो इस पशुपति सील में नहीं है। आपके दिमाग में जो भी नाम आ रहा है आप मुझे आसानी से बता सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो शुरू करते हैं, आप बताइए मुझे, मैं वेट कर रहा हूं। पशुपति सील बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सील है। ये देखिए पशुपति में हो सकता है कि एक ऐसे किसी यहाँ पर ऐसे भगवान की, ऐसे देवता की ये लोग पूजा करते हों जो एक यौगिक, जो एक यौगिक योगी के रूप में बैठा है, जैसे आसन लगाया हो, जैसे तपस्या कर रहा हो, जैसे कंपेयर किया जाता है। कभी-कभी बोला जाता है कि ये जो मुद्रा है ये हो सकता है इससे भगवान शिव को भी दर्शाया गया हो। बिल्कुल दोस्तों, जितने भी लोग जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं और उन्होंने काउ और लायन और हॉर्स का जो नाम लिया है, ये एकदम सही जवाब लिया है उन्होंने कि ये एनिमल नहीं है। <laughs> लेकिन आप ये बताइए कि उन्होंने काउ, लायन और हॉर्स का ही नाम क्यों लिया? ठीक है दोस्तों, क्योंकि हम जब भी harappa सभ्यता को पढ़ते हैं तो हम ये जानते हैं कि वो हॉर्स जो था, घोड़ा था, उससे परिचित नहीं थे। तो आप कहीं कहीं इस बात को ऑलरेडी जानते हैं और बहुत चालाकी से आप जवाब दे रहे हैं कि हॉर्स, यानी कि हम अच्छे से पढ़ चुके हैं पहले लेक्चर में भी कि चैल्कोलिथिक फेज के जो लोग थे उनके पास भी वो भी घोड़े से परिचित नहीं थे। उसके अलावा एक कंफ्यूजिंग जो क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि टाइगर और लायन में से कौन था। ठीक है दोस्तों, तो लायन और टाइगर में से कौन था? तो अच्छी बात है कि आप लोग जानते हैं कि लायन और टाइगर में कंफ्यूज नहीं होना है। काफ़ी लोग जवाब दे रहे हैं लायन नहीं था, प्रकाशिका जी, सलुंखे जी, टाइगर दरअसल था। और मैं मेरा जो प्रश्न था वो ये था कि कौन सा जानवर नहीं है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो अब आप देखते हैं कि पशुपति सील में ऐसे एक भगवान या फिर ऐसी एक आकृति दिखती है जो कि योगी के रूप में बैठा है। कहा जाता है, हो सकता है इसे प्रोटो शिवा भी कहते हैं, प्रोटो शिवा। ठीक है, हो सकता है कि ये लोग शिव भगवान जैसे किसी भगवान की पूजा करते हों, उनकी अर्चना करते हों।
तो ये पक्का अभी तक कंफर्म नहीं है, लेकिन कहा जाता है कि हो सकता है ये प्रोटो शिवा जैसा ही यहाँ पर एक मुद्रा में कोई योगी की आसन में कोई आ, कोई भगवान बैठे हों। चलिए अब इसमें कौन कौन से जानवर थे, देखिए इसके अंदर आपको भैंस दिखेगा, इसके अंदर आपको राइनोसेरोस दिखेगा, ठीक है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आपको हाथी दिखेगा और टाइगर दिखेगा, और यहाँ पर एक आपको मृग एंटलर भी यहाँ पर दिखेगा, हिरन आपको यहाँ पर दिखेगा। तो ये मुख्य पांच तरह के जानवर हैं, आपको ध्यान रखने हैं और इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, ठीक है दोस्तों। चलिए सील्स को बहुत अच्छे से पढ़ा हमने। अब इसके यूजेस क्या थे, मैंने शुरुआत में ही शुरुआत ही ऐसे यूज से करी थी जो सबसे बड़ा और मुख्य यूज था अभी तक इतिहासकारों के नाम से सबसे ज़्यादा जो जान, जाना जाता है जो यूज था वो था कमर्शियल पर्पस, यानी कि ट्रेड और व्यापार के लिए इसका इस्तेमाल करना। आइडेंटिफिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता था एम्यूलेट्स के फॉर्म में, एम्यूलेट्स के ज़रिए इसको आइडेंटिफिकेशन यानी कि ताबीज़ के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता होगा, क्योंकि कई कई जगह जब जो कब्र मिली है उसके अंदर गले में लोगों ने ताबीज़ के रूप में इसको पहना हुआ है सील्स को, तो हो सकता है वो गले में पहनते हों या फिर हाथ में यहाँ पर बांधते हों। तो आप देख लीजिएगा कि आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ होता है और कमर्शियल पर्पज़ के लिए। उसके अलावा एजुकेशनल पर्पज़ के लिए भी यूज़ होता है, क्योंकि इसमें मैथमेटिकल इमेजेस कई बार सील्स में देखने को मिली है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो शुरू करते हैं अभी। हेलो, ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम देखते हैं एग्जाम्पल क्या है, यूनिकॉर्न सील। उसके बाद अगर हम हेलो, ठीक है दोस्तों, तो चलिए तो ब्रोंज स्कल्पचर की अब बात करते हैं। सील के बाद अब बात करते हैं ब्रोंज स्कल्पचर की। ठीक है दोस्तों, सील के बाद अब यहाँ पर बात करेंगे हम ब्रोंज स्कल्पचर की। ब्रोंज स्कल्पचर की बात करते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि जो इंपॉर्टेंट ब्रोंज स्कल्पचर है, इंपॉर्टेंट ब्रोंज स्कल्पचर जो है वो क्या है, वो है यहाँ पर डांसिंग गर्ल का ब्रोंज स्कल्पचर। डांसिंग गर्ल का ब्रोंज स्कल्पचर है यहाँ पर। और यहाँ पर क्या है देखने को मिलता है कि इसकी टेक्निक क्या थी। ठीक है दोस्तों, टेक्निक क्या थी, उसके बाद हम देखेंगे कि डांसिंग गर्ल का यहाँ पर देखने को हमें मिलता है कि कैसी इसमें टेक्निक यूज़ हो रही थी। और उसके बाद यहाँ पर देखते हैं कि लॉस्ट वैक्स टेक्निक का इस्तेमाल किया जा रहा था, लॉस्ट वैक्स टेक्निक का इस्तेमाल किया जा रहा था, जिसे सिरे पैरदुए के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो आप लोग ये देखिए कि कि लॉस्ट वैक्स वैक्स टेक्निक क्या होती थी। ठीक है दोस्तों, लॉस्ट वैक्स टेक्निक जो होती थी उसमें आपको देखने को मिलेगा कि सबसे पहले इसमें क्या किया जाता था, क्या तरीका था लॉस्ट वैक्स टेक्निक से मूर्ति बनाने का, स्कल्पचर बनाने का, और वो भी एक ब्रोंज स्कल्पचर बनाने का क्या तरीका था। तो यहाँ पर क्या करते थे, सबसे पहले मिट्टी की कोई आकृति बना देते थे। ठीक है दोस्तों, मिट्टी से कोई आकृति बना देते थे।
उसके बाद मिट्टी की आकृति में सबसे पहले ये क्या करते थे, सबसे पहले मिट्टी की आकृति नहीं, ये सबसे पहले बनाते थे मोम की आकृति बनाते थे, मोम की, ठीक है दोस्तों, मोम यानी कि वैक्स की ये आकृति बनाते थे, एक वैक्स का स्टैचू बनाते थे, स्कल्पचर बनाते थे। वैक्स का ये स्टैचू या आकृति बनाने के बाद उसके ऊपर ये मिट्टी का लेप लगा देते थे, ठीक है दोस्तों, मिट्टी का ये लेप लगा देते थे। उसके बाद मिट्टी का लेप लगाने के बाद, मिट्टी का जब लेप लगाते थे, थे उसके बाद ये क्या करते थे, उस जो वैक्स होती थी उसको पिघलाकर एक छेद के जरिए उसको निकाल देते थे। उस मिट्टी के, उस मिट्टी की जो आकृति के ऊपर लेप लग जाता था उसमें से ये वैक्स को निकाल देते थे, थे। उसके बाद क्या होता था दोस्तों, उस जो कैविटी बन जाती थी इस आकृति में, अब ये मिट्टी की आकृति बन गई, वैक्स का स्टैचू था, मिट्टी की आकृति बन गई। उसके बाद इन्होंने मोम को पिघला दिया, यहाँ से मोम निकल गया। यहाँ पर फिर ये डाल देते थे जो ब्रोंज होता था, जो ब्रोंज होता था पिघला हुआ मेल्टेड फॉर्म में, यहाँ पर उसको डाल देते थे। डालने के बाद उसके बाद क्या होता था, उसके बाद इसको ठंडा करते थे और फिर उसके बाद से ये मिट्टी हटा देते थे और ये ब्रोंज स्कल्पचर जम के ऐसा हो जाता था। ये बहुत पुरानी टेक्निक है, ये काफ़ी लंबे समय तक यूज़ की गई है स्कल्पचर्स बनाने के लिए बहुत ज़्यादा, ठीक है दोस्तों। चलिए ठीक है, तो वैक्स का इस्तेमाल यहाँ पर होता था। अब यहाँ पे बात करते हैं कि जो डांसिंग गर्ल्स थी, डांसिंग गर्ल थी वर्ल्ड की ओल्डेस्ट ब्रोंज ये स्कल्पचर था। और उसके बाद यहाँ पर देखते हैं कि एम्यूलेट इन्होंने पहना हुआ था, ब्रेसलेट, यानी कि इससे पता चलता है कि harappa काल के लोग भी जो है आभूषणों का, ऑर्नामेंट्स का शौक रखते थे और उनको वो समय समय पर यूज़ करते थे। चलिए, तो यहाँ देखने को मिलता है एक इंपॉर्टेंट चीज़, जो पॉस्चर है इस गर्ल का, इस डांसिंग गर्ल का जो पॉस्चर है वो क्या है, वो है त्रिभंगा मूवमेंट, ठीक है, त्रिभंगा पोस्चर है ये। जिस तरह से डांसिंग गर्ल खड़ी है, एक पैर को मोड़कर, एक इस पैर को मोड़कर, इस पैर को सीधा करके और एक हाथ को कमर पे जो रखा हुआ है, इसको बोलते हैं त्रिभंगा पोस्चर। आप मुझे बताइए कि त्रिभंगा पोस्चर क्या आपने पहले कभी सुना है, और अगर सुना है तो वो किस चीज़ से रिलेटेड है और आपने कहाँ सुना है, आप मुझे बताइए ज़रा, ठीक है दोस्तों। और क्या त्रिभंगा पोस्चर में मेल और फीमेल का कोई कॉन्सेप्ट है, मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है दोस्तों। त्रिभंगा पोस्चर आपने कहाँ सुना है, कौन से डांस फॉर्म में आपने इसको सुना है, बिल्कुल बताइए। ऑब्वियस सी बात है त्रिभंगा है और तो डांसिंग से ही कनेक्शन होगा, लेकिन कौन से डांस फॉर्म में आपने सुना है? बिल्कुल Julius Caesar ji good evening, अभी फिलहाल जवाब दीजिए। मैं आपको बताना चाहता हूं कि भरतनाट्यम अगर आपने देखा होगा, भरतनाट्यम देखा होगा, ओडिसी देखा होगा, मोहिनी अट्टम देखा होगा, उसके अंदर त्रिभंगा जो पोस्चर है वो महिलाओं के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। महिलाएं जो हैं, महिलाएं जो हैं त्रिभंगा पोस्चर का इस्तेमाल करती हैं महिलाएं, महिलाएं किस पोस्चर का क्लासिकल डांस में? जी त्रिभंगा पोस्चर का महिलाएं इस्तेमाल करती है। जब महिलाओं के भाव को दर्शाना होता है, जब किसी कला में, किसी नृत्य में, मान लीजिए कोई पुरुष है, कोई पुरुष है और वो महिलाओं का रोल प्ले कर रहा है, ऐसे कई डांस हैं जिसमें पुरुष लोग महिलाओं का रोल अदा करते हैं और उसके अंदर अगर उनको जब महिलाओं की महिलाओं का कोई पोस्चर दिखाना हो, महिलाओं की झलक दिखानी हो, तो वो क्या करते हैं, वो त्रिभंगा पोस्चर का सहारा लेते हैं। उसी तरह से जो पुरुषों को दर्शाने वाला एक जो नृत्य नृत्य जो मुद्रा है उसको बोलते हैं हम चौक। क्या बोलते हैं? चौक। तो पुरुषों को दर्शाने के लिए कौन सी आ, मुद्रा का इस्तेमाल होता है? चौक का। और और भरतनाट्यम, हाँ जी भरतनाट्यम, ओडिसी सब में होता है क्लासिकल डांस में। तो त्रिभंगा पोस्चर होती है महिलाओं की मुद्रा को दर्शाने के लिए, और जो चौक होता है, चौक होता है किसके? पुरुषों की, जी बिल्कुल, पुरुषों की जो मुद्रा है उसको दर्शाने के लिए चौक मुद्रा का सहारा लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो इंपॉर्टेंट स्कल्पचर था ब्रोंज स्कल्पचर। अब उसके बाद बढ़ते हैं टेराकोटा स्कल्पचर की तरफ। तो टेराकोटा स्कल्पचर, टेराकोटा का मतलब बता देता हूं, लास्ट क्लास में बताया था, जिन जिन लोगों को पता है कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। जो लोग आज नए जुड़े हैं या इस वीडियो को जब बाद में देखेंगे तो मैं उनके लिए अभी बता देता हूं टेराकोटा का मतलब क्या होता है। लेकिन जो लोग इस क्लास से जुड़े हुए हैं, जो लोग इसको देख रहे हैं पहले से, मैंने जिनको मीनिंग बताया है, आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में बताइए और इंटरेक्ट करिए, बताइए कि क्या आपको याद है कि टेराकोटा का मतलब क्या होता है। वही कीवर्ड का इस्तेमाल कीजिएगा जो मैंने बताया था, क्योंकि जब आप वही कीवर्ड पेपर में लिखेंगे तो ही आपको मार्क्स मिलेंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, कीवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है दोस्तों, तो टेराकोटा क्या होता है? चलिए, टेराकोटा होता है फायर बेक्ड क्ले। कीवर्ड क्या है? Fire baked clay. ये कीवर्ड याद रखना है जब भी टेराकोटा की बात होगी। ठीक है, फायर बेक्ड यानी कि आग में पकाई हुई मिट्टी से जो आकृतियां बनती है, जो बर्तन बनते हैं, उन सबको हम क्या कहते हैं? टेराकोटा स्कल्पचर्स। ठीक है दोस्तों, तो अब यहाँ पे देखते हैं जो ब्रोंज स्कल्पचर है, ठीक है, ठीक है, ब्रोंज स्कल्पचर है, टेराकोटा स्कल्पचर्स उनसे काफी कम मात्रा में है और काफी क्रूड शेप में पाए जाते हैं। टेराकोटा स्कल्पचर्स क्रूड शेप में पाए जाते हैं। क्रूड शेप से मतलब यहां पर मैंने कल आपको एक मेथड बताया था, पिंचिंग मेथड। ठीक है, तो जो टेराकोटा स्कल्पचर्स होते हैं उनको पिंचिंग मेथड के थ्रू बनाया जाता है। पिंचिंग मेथड का मतलब मिट्टी की कोई एक आकृति हमने ले ली और उसके बाद हम उसको अपनी चुटकी से, उंगलियों की मूवमेंट से उसको हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, शेप देने की, उसको आकृति देने की कोशिश कर रहे हैं। मदर गॉडेस का आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। आप इसमें देख सकते हैं कि जो इसमें जो कलाकृति है, इसके जो एजेस हैं, जो इसके जो इसकी जो इसकी जो इसके किनारे हैं वो इतने शार्प नहीं हैं, वो थोड़े राउंड हैं और थोड़े क्रूड हैं, उनमें इतनी सफाई नहीं है, इतनी क्लैरिटी नहीं है, फिनिशिंग इतनी ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये हाथों से किया गया, पिंचिंग मेथड से किया गया काम ज़्यादा नज़र आता है। ठीक है दोस्तों, और ये जनरली किस लिए यूज़ होते थे? टॉयस बनाने के लिए यूज़ होते थे, व्हील्स बनाने के लिए। और अभी आप देखेंगे टेराकोटा जो फिगर्स होती थी इनका इस्तेमाल आभूषणों के रूप में भी किया जाता था। इसके अलावा मैं टेराकोटा की आपको और इम्पॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ, जैसे पॉटरी जो थी वो भी एक तरह से टेराकोटा का प्रोडक्ट है, ठीक है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे यहाँ पर, ठीक है दोस्तों, देखिए ये दो स्कल्पचर जो हैं ये भी काफ़ी फेमस हैं। मोहनजोदाड़ो का बियर्डेड प्रीस्ट, ठीक है, यानी कि दाढ़ी वाला जो प्रीस्ट है, यहाँ पर उनकी बात की जा रही है, दाढ़ी वाला पुरोहित, ठीक है, बियर्डेड प्रीस्ट की बात की जा रही है। और यहाँ पर एक मेल टॉर्सो, टॉर्सो का मतलब क्या होता है? टॉर्सो का मतलब होता है मनुष्य का, इंसान का धड़। धड़ मतलब गर्दन से नीचे का और पैरों से ऊपर का, जिसमें हाथ भी नहीं है, इतने हिस्से को, धड़ वाला जो हिस्सा होता है उसको बोलते हैं टोर्सो, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। चलिए, तो मेल टॉर्सो है ये उसका एक एग्जाम्पल है, ये भी टेराकोटा का बना है। उसके बाद बियर्डेड प्रीस्ट जो इसका एग्जाम्पल है ये भी टेराकोटा का बना है, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। बियर्डेड मैन मोहनजोदाड़ो से ये मिला था। मेल टॉर्सो कहाँ से मिला था कमेंट बॉक्स में बताइए। harappa सभ्यता की कौन सी साइट से मेल टॉर्सो मिला था और वहां पे उसका एक्सकेवेशन हुआ था? मोहनजोदाड़ो से मिला था बियर्डेड प्रीस्ट, ये मैंने आपको बता दिया। मेल टॉर्सो से, मेल टॉर्सो कहाँ मिला था ये आप मुझे बताइए। जी बिल्कुल, body without head and hand and legs, इसको बोलते हैं टॉर्सो। जी बिल्कुल सही है, बिल्कुल। चलें, तो हमने यहाँ पर बात की कि हम किसकी बात कर रहे थे अभी, टेराकोटा स्कल्पचर्स की। टेराकोटा स्कल्पचर्स में जब भी आप पेपर में आंसर लिखेंगे, ये तो बात हो गई, हम समझ गए, यानी कि जब ऑब्जेक्टिव पेपर आएगा तो आप टिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन जब आप मेंस का आंसर लिखेंगे, जब आप राइटिंग डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखेंगे, तो कीवर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसीलिए कीवर्ड याद रखना है। फायर बेक्ड क्ले, ठीक है, उसके बाद पिंचिंग मेथड याद रखना है, और क्या याद रखना है, टॉयज के लिए यूज होता था, ठीक है, और क्या याद रखना है, एग्जाम्पल याद रखना है। जब भी टेराकोटा फिगर्स की बात होगी तो एग्जाम्पल कुछ ना कुछ एग्जाम्पल आपको रिटर्न जो मेंस एग्जाम होगा उसमें देना होगा। तो यहाँ पर मदर गॉडेस का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं, बियर्डेड प्रीस्ट का आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, इसी तरह से आप काफ़ी एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए अब बात होगी यहाँ पर टेराकोटा की बात हो गई, अब पॉटरी की बात करते हैं, क्योंकि हमने ये पढ़ा था कि जो history को पढ़ने के सोर्सेज होते हैं दोस्तों, history को पढ़ने के जो सोर्सेज होते हैं, जैसे हमने पढ़ा कि कौन सा मटेरियल यूज़ करते थे उस समय के लोग कंस्ट्रक्शन के लिए या अपनी चीज़ों को यूज़ करते थे औजारों के रूप में, तो हमने स्टोन पढ़ा, ठीक है, तो पाषाण काल सामने आया। उसी तरह से जब हम पढ़ेंगे कि किस तरह से लोग अपनी उस समय की पॉटरी कैसे होती थी, अलग अलग समय में पॉटरीज जो हैं अलग अलग समय में अलग अलग तरह की पॉटरीज रही हैं, यूज़ हुई हैं। उसके अलावा history का और कौन सा सोर्स हो सकता है, लिटरेचर history का सोर्स है, ठीक है दोस्तों।
लिटरेचर history का सोर्स है। उसके अलावा अलग अलग समय पे जो सिक्के निकाले गए हैं राजा महाराजाओं के द्वारा, सिक्के जिसको हम न्यूमिस्मैटिक के नाम से जानते हैं, न्यूमिस्मैटिक में हम पढ़ते हैं, न्यूमिस्मैटिक में हम सिक्कों को स्टडी करते हैं। अलग अलग समय में अलग अलग राजाओं द्वारा सिक्के जो छापे गए, सिक्के निकाले गए, उनको हम न्यूमिस्मैटिक में पढ़ते हैं। तो history पढ़ने के कई तरीके हैं। लिटरेचर से हम जानकारी ले सकते हैं, सिक्कों के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं, औजारों के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं, architecture के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं, और हम किसके माध्यम से, पॉटरी के माध्यम से हम जानकारी ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो पॉटरी में अब जब harappa सभ्यता की पॉटरी पढ़ेंगे तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि हमने समझा था, जाना था। क्या कोई यहाँ पे कमेंट बॉक्स में मुझे बताएगा पॉटरी की जो शुरुआत थी, पॉटरी की जो शुरुआत थी वो कब हुई थी, कौन से काल में हुई थी, कौन से समय में हुई थी पॉटरी की शुरुआत, बताइए ज़रा। यहाँ पर देखते हैं, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दिया है। इंस्क्रिप्शन की मदद से भी हम history को स्टडी करते हैं। ठीक है दोस्तों, history की मदद से भी हम इंस्क्रिप्शंस को स्टडी करते हैं, बिल्कुल बहुत सही। तो यहाँ पर आप मुझे बताइए कि पॉटरी की शुरुआत कौन से काल में हुई थी, कौन सा काल था, कौन सा समय था, history का वो कौन सा फेज था जहां पर पॉटरी की शुरुआत हुई थी। इंसान ने जो कुम्हार होता है, कुम्हार का जो पहिया होता है, पॉटर्स व्हील जिसको कहते हैं, पॉटर्स व्हील जिसको कहते हैं, उसकी मदद से पॉटरी बनाते हैं। तो ठीक है, आप मुझे बताइए पॉटरी की शुरुआत कब हुई थी। बिल्कुल नियोलिथिक फेज में पॉटरी की शुरुआत हुई थी, बिल्कुल सही जवाब है, नियोलिथिक फेज में पॉटरी की शुरुआत हुई थी, बिल्कुल सही। चलिए तो harappa पॉटरी की बात करते हैं। ये दो तरह की होती है, एक होती है प्लेन पॉटरी, एक होती है पेंटेड या फिर रेड एंड ब्लैक पॉटरी भी जिसको कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, पेंटेड और रेड एंड ब्लैक पॉटरी और प्लेन पॉटरी, ये आप फोटो देख रहे हैं, ये है रेड एंड ब्लैक पॉटरी। इसको दिमाग में याद रखिए क्योंकि ये harappa सभ्यता के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉटरी है। जब harappa सभ्यता से आगे बढ़ेंगे तो आपको अलग अलग तरह की पॉटरी देखने को मिलेगी। जब वैदिक एरा में जाएंगे तो अलग तरह की पॉटरी देखने को मिलेगी। वैदिक एरा के बाद जब महाजनपद एरा में जाएंगे तो अलग तरह की पॉटरी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर पेंटेड जो रेड एंड ब्लैक पॉटरी है वो उसको खास ध्यान रखिए, वो किसके समय की है, harappa सभ्यता की। ठीक है दोस्तों, harappa सभ्यता के समय में painted red and black pottery चलती थी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए चैल्कोलिथिक फेज में कौन सी पॉटरी चलती थी, चैल्कोलिथिक फेज में कौन सी पॉटरी चलती थी, कमेंट बॉक्स में बताइए। बिल्कुल बिल्कुल नवपाषाण काल, बिल्कुल सही जवाब है नवपाषाण काल। नियोलिथिक फेज को नवपाषाण काल ही कहा जाता है। चलिए, तो रेड एंड ब्लैक पॉटरी से आपके दिमाग में हमेशा हमेशा harappa आना चाहिए। और चैल्कोलिथिक यानी कि ताम्रपाषाण जो युग था, ताम्रपाषाण युग में कौन सी पॉटरी का इस्तेमाल होता था? ठीक है दोस्तों, बताइए कमेंट बॉक्स में ताम्रपाषाण युग में कौन सी पॉटरी का इस्तेमाल किया जाता था। सेम, बिल्कुल सही जवाब है, अवनीश यादव जी ने सही जवाब दिया है। देखिए पेंटेड ग्रे वेयर जो है, पीजीडब्ल्यू जो फेज है पेंटेड ग्रे वेयर, वो वैदिक एरा का है। ठीक है दोस्तों, जब ऋग्वैदिक आएगा, वैदिक काल आएगा, तो वहां पे पेंटेड ग्रे वेयर इस्तेमाल होता था। पीजीडब्ल्यू जो है वो यहां पर इस्तेमाल होता था वैदिक एरा में। ठीक है दोस्तों, तो रेड एंड ब्लैक पॉटरी ही इस्तेमाल होती थी। चैल्कोलिथिक फेज में भी रेड एंड ब्लैक पॉटरी का इस्तेमाल होता था। अब यहाँ पे देखते हैं हम कि ये कैसे बनाई जाती थी। ये बहुत ही फाइन पॉटरी होती थी harappa सभ्यता में, ठीक है, और जो व्हील्स हैं उसकी मदद से बनाई जाती थी। ठीक है दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा फाइन होती थी, यानी harappa सभ्यता के लोग जब पॉटरी का निर्माण करते थे तब तक वो काफ़ी अच्छी पॉटरी बनाना सीख चुके थे। आप इस फोटो को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बहुत ही परफेक्ट पॉटरी है। इसमें एक शाइन है, इसके अंदर एक चमक है, इसके अंदर एक अलग सी चमक है जो कि आपको देखने को मिलेगी, जैसे कोई चिकना घड़ा होता है। नक्काशी भी अच्छे से की गई है, प्रिंट इस पर बहुत अच्छा किया गया है, डिज़ाइन बहुत अच्छा बनाया है। तो आप समझ सकते हैं कि harappa सभ्यता के लोग काफ़ी परफेक्ट थे, तो बहुत ही फाइन क्वालिटी की ये पॉटरी बनाते थे। उसके अलावा पॉटरी के तीन पर्पस होते थे। कौन से? एक प्लेन पॉटरी जो होती थी किसमें इस्तेमाल होती थी? नॉर्मल घरेलू कामकाज में, जैसे आप अपने घरों में नॉर्मल बर्तन इस्तेमाल करते हैं, जब कोई मेहमान आता है तो महंगी क्रॉकरी निकाली जाती है, उसी तरह से ये लोग भी नॉर्मल घर के कामकाज में डेली हाउस होल्ड जो काम होता था, पर्पस होता था, उसके अंदर प्लेन पॉटरी का इस्तेमाल करते थे। प्लेन पॉटरी जैसे ये हो गई प्लेन पॉटरी। प्लेन पॉटरी जैसे कुम्हार ने कोई मिट्टी से, नॉर्मल मिट्टी से बर्तन बनाए और उस तरह के इस्तेमाल होते हैं, तो उस तरह की ये प्लेन पॉटरी है। ठीक है, मैंने रेड एंड ब्लैक आपको दिखा दी है। रेड एंड ब्लैक पॉटरी आपने देखा होगा, उसमें शाइन थी, उसमें एक चमक थी, ठीक है, उसमें एक चमक थी। तो उसके बाद आपको देखेगा कि वो एक खास तरीकों से, खास पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होती थी। उसी तरह से मिनिएचर वेसल्स होते थे, यानी कि छोटी छोटी, मिनिएचर का मतलब छोटा, आकार में बहुत छोटा, जैसे किसी बच्चे के खिलौने हो उस तरह से मिनिएचर, मिनिएचर पेंट, मिनिएचर यहाँ पर पॉटरी भी इस्तेमाल होती थी, जो कि साइज में एक या आधे इंच की या उससे भी कम होती थी, और ये सजाने और डेकोरेटिव पर्पज़ के लिए यूज़ होती थी।
जैसे यहाँ देखिए छोटी पॉटरी इस्तेमाल होती है कई बार, इनसे भी छोटे साइज में, जैसे बच्चों का खिलौना होता है उस तरह से यहाँ पर मिनिएचर पॉटरी का यूज़ किया जाता था। चलिए उसके अलावा यहाँ पर यूज़ होता था परफोरेटेड पॉटरी भी यूज़ होती थी। परफोरेटेड मतलब जहाँ पर छोटे छोटे छेद हुआ रखे हों, छोटे छोटे छेद हो रखे हों, ऐसी पॉटरी को हम क्या कहते हैं, परफोरेटेड पॉटरी। देखिए परफोरेटेड पॉटरी का एग्जाम्पल ये फोटो आप देख सकते हैं। परफोरेटेड पॉटरी यानी इसमें पानी भरा जाए और फिर उसको अलग अलग छोटे छोटे छिद्रों से निकाला जाए बाहर, उसको बिखेरने के लिए। हो सकता है पौधों को पानी देने के लिए इस्तेमाल की गई हो। तो ये कई तरह की पॉटरी में बनाने में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट लोग थे harappa सभ्यता के लोग। ठीक है दोस्तों, तो पॉटरी हमने अच्छे से समझ ली कितने तरह की पॉटरी होती थी। प्लेन पॉटरी होती थी, मिनिएचर पॉटरी होती थी, परफोरेटेड पॉटरी होती थी, और प्लेन पॉटरी के बाद रेड एंड ब्लैक पॉटरी जो कि खास पर्पजेस के लिए इस्तेमाल होती थी। उसके बाद बात करते हैं ऑर्नामेंट्स की, किस तरह के आभूषण और गहने और ऑर्नामेंट्स harappa सभ्यता के लोग पहनते थे, वो किस तरह की चीज़ों को करते थे। आपने डांसिंग गर्ल का भी एग्जाम्पल देखा था, तो डांसिंग गर्ल की जब बात होती है तो आप देखिए डांसिंग गर्ल ने क्या कर रखा है। डांसिंग गर्ल ने एम्यूलेट पहना है, ब्रेसलेट पहना है, ठीक है। उसी तरह से कई तरह के आभूषण जो है harappa सभ्यता में औरतें और आदमी दोनों ही पहना करते थे। बोथ मैन एंड वुमेन, औरतें और आदमी दोनों ही इन ऑर्नामेंट्स को, आभूषणों को पहनते थे। और ये किन से बनते थे? ये प्रेशियस मेटल से बनते थे, जेम स्टोन से बनते थे, और यहाँ तक कि बेक्ड क्ले यानी कि टेराकोटा से भी बनते थे। ठीक है दोस्तों, और कई बार इनमें बोन्स का भी इस्तेमाल होता था, हड्डियों के टुकड़ों का भी इस्तेमाल होता था। चलिए, और बीड्स जो होते थे, जो बीड्स होते थे, मोती होते थे, वो किन चीज़ों के बने होते थे? वो होते थे स्टेटाइट के होते थे, कॉर्नेलियन के होते थे, क्वार्ट्ज के होते थे। चलिए दोस्तों, अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको याद रखना है, वो ये है कि एक बीड मेकिंग फैक्ट्री, ठीक है, बीड मेकिंग फैक्ट्री जो है वो डिस्कवर हुई थी harappa सभ्यता में। एक ऐसी जगह थी जहां पर एक ही जगह पर कई तरह के बीड्स यानी आभूषणों में इस्तेमाल होने वाले जो मोती थे वो यूज होते थे। और वो कौन से हैं? वो हैं चन्हूदाड़ो में और लोथल में बीड मेकिंग फैक्ट्री यहाँ पर डिस्कवर हुई थी। ठीक है दोस्तों, तो बीड मेकिंग फैक्ट्रीज कहाँ डिस्कवर हुई थी? चन्हूदाड़ो में और लोथल में। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। लोथल और किस लिए जाना जाता है? harappa सभ्यता में लोथल जो है वो और किस वजह से जाना जाता है? एक बहुत ही खास वजह है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए ताकि मुझे पता चले कि आपने बेसिक स्टडी थोड़ी बहुत की हुई है और आप यहाँ पर जवाब ऑलरेडी देते रहते हैं। तो मेरी अब उम्मीद आपसे बढ़ती जा रही है कि जो जो मैं पूछता जाऊंगा आप उसका सही जवाब देते जाएंगे।
बिल्कुल, लोथल इन गुजरात किस लिए फेमस है लोथल, और किस मुख्य कारण से harappa सभ्यता में फेमस है? बिल्कुल बताइए मुझे, बहुत इंपॉर्टेंट है। सरकार ने अभी इसे राष्ट्रीय धरोहर के रूप में भी इसको अब दोबारा सरकार इसको बिल्ड कर रही है, सरकार यहाँ पर म्यूजियम बना रही है। तो आप समझ सकते हैं लोथल कोई छोटी मोटी जगह नहीं है, ये हमारे राष्ट्र की धरोहर है और सरकार भी इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट करने में लगी है। ठीक है दोस्तों, तो बिल्कुल, तो यहाँ पर लोथल जो था वो एक तरह से पोर्ट सिटी था, यहाँ पर डॉकयार्ड था, जहाज़ों के आने जाने के लिए यहाँ पर जगह थी। चलिए, तो यानी कि एक पोर्ट सिटी के रूप में था। इससे पता चलता है कि harappa सभ्यता के लोग पानी के रास्ते से भी ट्रेड करते थे, यानी उनको इस बात का भी ज्ञान था कि किस तरह से नाव चलाई जाती हैं, किस तरह से जहाज़ चलाए जाते हैं, और डॉकयार्ड बंदरगाह था। बहुत सही जवाब दिया सब लोगों ने, ताहिरा बानो जी ने, प्रिंस यादव जी ने, बिल्कुल सही सर, बिल्कुल। कनिष्क कनिष्क पटेल जी ने भी बहुत सही जवाब दिया है। एज ए पोर्ट सिटी ये यूज़ होता था। और आज भी गुजरात में आप देखेंगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं। गुजरात का कोई एक ऐसे इम्पोर्ट इम्पॉर्टेंट पोर्ट का नाम बताइए जो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है और अभी भी उसको ट्रेड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अभी फ़िलहाल कौन सा गुजरात का ऐसा पोर्ट है जो आप जानते हैं कि उसको ट्रेड के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है? कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। बिल्कुल दोस्तों, तो चलिए, bead making factory, bead making factory कहाँ मिलती है? लोथल और चन्हूदाड़ो में। इस फैक्ट को बिल्कुल याद रखिएगा। और harappa सभ्यता के लोग कॉटन और वूल यानी कि ऊन दोनों से परिचित थे, इससे कपड़ा बनाते थे और अलग अलग तरह का फैशन यानी कि उस समय का जो फैशन था उसको फॉलो करते थे। आप देखिए कितने सुंदर कितने सुंदर गहने यहाँ पर बने हुए हैं। आप देखिए यहाँ पर कार्नेलियन, स्टेटाइट, टेराकोटा, कुछ पता ही नहीं चल रहा, और गोल्ड का भी यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है। तो harappa सभ्यता के लोग आभूषण बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट थे। जी बिल्कुल, कांडला पोर्ट अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है और ये एक मेजर पोर्ट है इंडिया का। दोस्तों इंडिया में तेरह मेजर पोर्ट्स हैं और तेरह मेजर पोर्ट्स में से कांडला पोर्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है। और आप मुझे बताइए कितने माइनर पोर्ट्स हैं जो इस समय इंडिया में, कितने माइनर पोर्ट्स हैं, कितने माइनर पोर्ट्स हैं इंडिया में टोटल, अभी इस चीज़ के बारे में बताइए। चलिए, जब तक आप बताएंगे मैं आपको यहाँ पर इनका फैशन भी दिखा देता हूँ। देखिए, बियर्डेड मैन ने एक शॉल टाइप से ओढ़ी हुई है और उस पर कुछ डिज़ाइन भी मिल रहे हैं। तो यानी कि harappa सभ्यता के लोग वीविंग यानी कि सिलना भी बहुत ज़्यादा अच्छे से जानते थे और दाढ़ी भी रखते थे, ठीक है, और बड़ी शेप में दाढ़ी रखते थे। तो आप समझ गए होंगे कि harappa सभ्यता के लोग फैशन, ऑर्नामेंट्स, इन सबको बहुत अच्छे से समझते थे और फॉलो करते थे। जी रश्मिता प्रधान जी, तेरह जो है मेजर पोर्ट्स हैं, माइनर पोर्ट्स मोर देन 200 हैं। तो एग्जैक्ट नंबर बताइए माइनर पोर्ट्स इंडिया में कितने हैं? बिल्कुल तेरह मेजर पोर्ट्स हैं और कांडला उनमें से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है। चलिए, तो यहाँ पर बात करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ठीक है दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है इसका आप बहुत ही आसानी से जवाब दे पाएंगे क्योंकि ऑलरेडी आप दे चुके हैं, तो ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी पूछ चुका हूँ। फिर भी आप मुझे एक बार बताइए कि जो भी लोग नए जुड़े हैं उनके लिए क्वेश्चन है कि पशुपति जो सील है, ठीक है दोस्तों, उसके अंदर पशुपति सील में इनमें से कौन से कौन से जो है जानवर, कौन से जानवर इसमें मेंशन्ड है, कौन सा जानवर इनमें मेंशन्ड है, कौन सा जवाब इसमें सही होगा। एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछता है, कंफ्यूज करने के लिए वो आपको क्वेश्चन पूछेगा और आपको बताना है इसमें कौन सा जवाब सही होगा। बताइए दोस्तों, मैं आपके सवाल का, मैं आपके जवाब का वेट कर रहा हूं। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। पशुपति सील में से इनमें से कौन कौन से जानवर का जिक्र मिलता है और किसका नहीं मिलता है। ठीक है दोस्तों, पशुपति सील में कौन कौन से जानवर का जिक्र मिलता है, सही आंसर बताइए, सही आंसर। जी बिल्कुल, मैं देख रहा हूं कुछ लोगों ने इसका जवाब डी दिया है, कुछ लोगों ने इसका जवाब सी दिया है। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही जवाब क्या है? इसका तो इसका सही जवाब सी जो बिल्कुल नहीं है। अब बताइए इसका सही जवाब क्या है। डी भी किसी कुछ लोगों ने जवाब दिया है, तो डी इसका सही जवाब नहीं है। तो बचे ए और बी, बचे ए और बी। जी बिल्कुल ताहिरा बानो, one three and four, one three and four जवाब नहीं है, इसका जवाब है बी, इसका सही जवाब है बी, बी इसका सही जवाब है। वन टू एंड फोर, तो जिन भी लोगों ने बी सवाल का जवाब दिया है, सवाल का जवाब बी जिन लोगों ने दिया है उन लोगों का सवाल का जवाब बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आप इसको देखो, अगर आपको एग्जैक्ट आंसर नहीं पता होता है, कई बार पेपर में हमें एग्जैक्ट आंसर नहीं पता होता है, तो उसके लिए आप एलिमिनेशन टेक्निक का इस्तेमाल कीजिए। किसका? एलिमिनेशन मेथड का, कि ना पता होते हुए भी आंसर निकालें। अगर आपको आधा अधूरा आंसर भी आता है, कुछ अंदाजा है, तो आप समझ समझ लीजिए। अब देखिए, आपको अगर इतना पता है कि पशुपति सील में लायन नहीं होता है, पशुपति सील में शेर नहीं होता है, ठीक है, तो शेर नहीं होता है तो तीन जो है ये तो क्रॉस हो गया, ये तो ऑप्शन में जिसमें भी उत्तर तीन है उस वो जवाब नहीं होगा। तो यहां पर देखिए तीन है, यहां पर भी तीन है, तो ये दो तो ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकते। ठीक है दोस्तों, ये बात समझ गए, ये दो तो ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकते, बचे क्या, सिर्फ ये दो option, one and four, one two and four. अब देखिए वन एंड फोर, तो ठीक है, वन एंड फोर अब दोनों में कॉमन है, तो हमें किस चीज को देखना है, अब आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि क्या जो दो नंबर पे दे रखा है, टू जो दे रखा है, क्या ये होता है या नहीं होता। अगर आपको पता है कि टू होता है या नहीं होता, तो सिर्फ आपको अब यहाँ से दो ही ऑप्शंस में खेलना है। और अगर आपको पता है टू होता है, बिल्कुल टू होता है, तो इसका आंसर है बी। तो यानी ये सभी लोग, ये सभी लोग किसमें होते हैं, लायन नहीं होता।
अगर आप इसको पिक्चर के माध्यम से भी देखेंगे, अगर हम दोबारा उस स्लाइड पर जाएं, सील्स जहां पर थी, पशुपति सील जहां पर थी, तो आप देखेंगे यहाँ पर है राइनोसेरोस, ठीक है, यानी कि जो गेंडा होता है एक सींग वाला वो यहाँ पर है। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा आपको, यहाँ पर आपको भैंस मिलेगी, भैंसा मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको हाथी मिलेगा, यहाँ पर आपको टाइगर मिलेगा। ये टाइगर है, it is tiger not lion, ठीक है, ये लायन नहीं है, ये टाइगर है, कंफ्यूज नहीं होना है। और यहाँ पर नीचे कहीं अगर आप देखेंगे पशुपति जो मुद्रा में जो बने है, बनी हुई है मुद्रा, उसमें आप देखेंगे पशुपति के नीचे आपको जो मिलेगा वो है एंटलर, एंटलर यानी कि मृग, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप देखेंगे लायन नहीं है तो उस हिसाब से आपका आंसर सही आना चाहिए, और आंसर सही क्या है, आंसर है बी, ठीक है दोस्तों, आंसर है इसका बी। तो आपको सभी लोगों को आई होप ये सेशन बढ़िया लगा होगा। और harappa सभ्यता का हमने इसमें architecture भी ख़त्म कर लिया और स्कल्पचर भी ख़त्म कर लिया। harappa सभ्यता का architecture और स्कल्पचर ख़त्म करने के बाद अब हम पढ़ेंगे मौर्यन art and architecture, और उसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और समझते चलेंगे आगे आने वाली चीज़ों में कैसे चीज़ें होंगी, और architecture art and culture को बहुत अच्छे से करेंगे बिल्कुल रिविजन के साथ, क्वेश्चंस के साथ। आपको बस चैनल को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और अपनी हाज़िरी हमेशा आकर लगानी है। सबसे पहले किस स्टेट से हैं ये बताना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ। और हमारे साथ बने रहिए दोस्तों, बेल आइकन को क्लिक करिए, चैनल को बूस्ट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है दोस्तों। दिवाली से पहले एक लाख हमें सब्सक्राइबर करने का सारा दारोमदार आपके ऊपर है। PCS Saarthi को ध्यान रखिए, ये StudyIQ का initiative है और आप सब लोगों को पीसीएस में सारथी की तरह आपको युद्ध की तैयारी करवाएगा। इसीलिए हम चलते हैं दोस्तों, अगले लेक्चर में मिलेंगे कल दो बजे। दो बजे होगा history का सेशन और शाम को छः बजे होगा art and culture का सेशन। भूलना नहीं है, दिमाग में छाप लेना है। और सेशन को दोबारा जब भी सेशन इवेंट बनेगा उसको बेल आइकन दबा के वेटिंग में आपको उसको रखना है ताकि आपको वो नोटिफाई हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं, अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।